सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल electrical engineering हैज को और प्रेस कीजिए बेल आइकन को हमारे लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले पाते रहने के लिए।
दोस्तों मैं Shivam malviya आपका अपने चैनल electrical engineering हैज में स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स आज के video में हम बात करने वाले हैं compound motor के बारे में। तो फ्रेंड्स हम आज के वीडियो वीडियो में जो है हम compound wound motor जो होती है, हमें जो DC compound motor कहते हैं, हम उसकी स्पेसिफिकेशन जानेंगे, उसके एडवांटेज जानेंगे और इसके बाद ये Compound का मतलब क्या होता है, हम सबसे पहले इस पर फोकस करेंगे। हम ये समझने की कोशिश करेंगे Compound की जो है एग्जैक्ट मीनिंग क्या होती है। फ्रेंड आप हमारे चैनल फर्स्ट टाइम विजिट की तो हमारे चैनल electrical engineering हैज को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड हमारे साथ आप सोशल मीडिया फेसबुक के थ्रू भी जुड़ सकते हैं। हमारा सोशल मीडिया पे भी electrical engineering हैज फेसबुक पे भी हमारा electrical engineering हैज नाम से पेज है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स हम आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं, वीडियो में आगे चलते हैं और हम बात करते हैं कि हमारा compound motor Kya Hoti Hai. फ्रेंड सबसे पहले हम ये जानेंगे Compound की मीनिंग क्या होती है। फ्रेंड्स जो Compound होता है, Compound की मीनिंग होती है मिश्रित, मिश्रित, मिश्रित। इसका मतलब होगा फ्रेंड्स जो हमारी DC compound motor होती है, इसमें जो है डीसी शंट मोटर की भी प्रॉपर्टी होती है और डीसी सीरीज मोटर की भी प्रॉपर्टी होती है। ये हमारा डीसी शंट मोटर की तरह भी वर्क करता है और डीसी सीरीज मोटर की तरह भी ये वर्क करता है। ये हमारा जो है डीसी शंट और सीरीज का एक Compound मिला के बनाया हुआ जो मोटर है उसे हम compound motor बोलते हैं और ये हमारा सीरीज शंट दोनों की प्रॉपर्टी रखता है। फ्रेंड जैसे कि हमारा डीसी शंट मोटर की प्रॉपर्टी है कि ये विदाउट लोड भी चल सकती है, विदाउट लोड भी चल सकती है, जबकि हमारे डीसी सीरीज की जो होती है वो हमारी विदाउट लोड नहीं चल सकती है। इसकी हाई स्पीड होती है, बिना लोड के चलाएंगे तो इसकी स्पीड और ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी, इसकी स्पीड और ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो हमारा जो DC compound motor होता है हम इसे लोड पे भी चला सकते हैं, बिना लोड के भी चला सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि हमारी जो compound motor है उसके अंदर शंट की प्रॉपर्टी होती है जो कि ये विदाउट लोड भी चल सकता है, विदाउट लोड भी चल सकता है। और ये सीरीज की प्रॉपर्टी भी इसके अंदर होती है। सीरीज की प्रॉपर्टी हमारी ये होती है कि ये हाई स्टार्टिंग टॉर्क प्रोवाइड करता है, स्टार्टिंग टॉर्क प्रोवाइड करता है। मतलब फ्रेंड्स क्या हुआ कि हमारी जो डीसी शंट मोटर होती है बिना लोड के चला सकते हैं, जबकि हम डीसी सीरीज मोटर को बिना लोड के नहीं चला सकते हैं। डीसी, डीसी सीरीज जो हमारी होती है हाई स्टार्टिंग टॉर्क प्रोवाइड करती है। तो फ्रेंड ये हमारा compound wound motor ने क्या किया कि हमारा इसमें हमें हाई स्टार्टिंग टॉर्क तो मिला ही मिला, उसके साथ में हमें ये एडवांटेज भी मिली कि हम इसको बिना लोड के भी चला सकते हैं। तो फ्रेंड्स हमारी जो प्रॉब्लम्स हमारे सामने क्रिएट होती है कि भाई शंट हम हमें हाई स्टार्टिंग टॉर्क देना है और हमें बिना लोड के चलाना है, तो ऐसा पॉसिबल ही नहीं था। तो अब क्या हुआ कि हमारा शंट शंट की प्रॉपर्टी आ गई, बिना लोड के चल गया, और इसमें सीरीज की प्रॉपर्टी आ गई, हाई स्टार्टिंग टॉर्क प्रोवाइड करता है। फ्रेंड्स, हम कुछ स्पेसिफाइड पॉइंट्स के बारे में आगे डिस्कस करने वाले हैं जो कि हमारा DC compound motor के अंदर होते हैं। फ्रेंड्स, हमारे अंदर इसके अंदर पहला हमारा पॉइंट है a compound wound DC motor also known as a compound DC DC compound motor. हमारी जो compound wound DC motor होती है उसे हम कम DC compound motor भी कह लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है it is a type of self excited DC motor. हमारा जो DC compound motor है हमारा सेल्फ एक्साइटेड DC motor का टाइप है। फ्रेंड, जो हमारी compound motor होती है उसमें series field coil S one S two and shunt field coil F one F two commuted on armature winding. जो हमारे सीरीज सीरीज के field coil S one and S two होती है एंड शंट की फील्ड कॉयल शंट की field coil F one and F two commutated commutated on armature winding. हमारा जो आर्मेचर वाइंडिंग होता है उसके ऊपर कम्यूटेड हो, कम्यूटेटेड होती है हमारी सीरीज की field winding S one S two and shunt की field winding F one and F two. दोनों की फील्ड दोनों की फील्ड कॉयल जो है हमारी आर्मेचर वाइंडिंग के ऊपर कम्यूटेड होती है। अब फ्रेंड्स, हम इसको Compound को अलग अलग स्पेसिफाइड करते हैं कि हमारे इसके क्या क्या पार्ट्स होते हैं। फ्रेंड्स, जैसे इसके कंस्ट्रक्शन की बात करेंगे तो इसके दो मेजर पार्ट होते हैं। हमारा होता है स्टेटर, पहला स्टेटर, दूसरा होता है रोटर। हमारा जो स्टेटर होता है स्टेशनरी पार्ट होता है जो कि फिक्स रहता है, जो कि नॉन रोटेटिंग पार्ट होता है, और हमारा जो रोटर होता है वो रोटेटिंग पार्ट होता है जो कि हमारा रोटेट करता है। फ्रेंड, हम इसके बारे में कंस्ट्रक्शन के बारे में आपको कहेंगे, आप तो आप स्पेसिफाइड वीडियो बना के हम आपको स्पेशली एक्सप्लेन कर देंगे कि हमारा स्टेटर क्या होता है एंड रोटर क्या होता है। तो फ्रेंड्स, अभी हमारा आगे चलते हैं इसमें। अब इसके एडवांटेज के बारे में बात करेंगे, इसकी एडवांटेजेस क्या होती है कि हमारे जो DC compound motor होती है उसके क्या क्या हमें फायदे होते हैं। हम बात करेंगे एडवांटेज के बारे में, क्योंकि हम कुछ भी यूज कर रहे हैं तो उसका एडवांटेज हमें पता होना चाहिए इसका क्या फायदा है क्या नुकसान है। जब तक हमें ये नहीं पता होगा, हमें किसी चीज़ को यूज़ करने से बेहतर है पहले हमें पता कर लेना चाहिए कि हमारा इसका क्या एडवांटेज है, इसके क्या हमें फायदे हैं, क्या नुकसान होने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम एडवांटेज के बारे में बात करेंगे कि हम इसके एडवांटेज एडवांटेज क्या क्या है, हम इसके फायदे क्या क्या हैं। तो फ्रेंड्स फ्रेंड्स इसका सबसे पहला एंड बड़ा फायदा, सबसे बड़ी फायदा इसकी एफिशिएंसी। ये हमारा बहुत ही ज़्यादा एफिशिएंट होती है। इसकी एफिशिएंसी जो है हमारी 85 टू 90 परसेंट होती है, 85 टू 90 परसेंट, इतनी एफिशिएंसी बहुत ज़्यादा हो जाती है हमारी। अब सबसे पहला क्या इसका एडवांटेज हो गया, high efficiency. And second thing and most important thing, less noisy. ये बहुत कम आवाज़ करती है, लेस नॉइसी। ये जो है हमारी बहुत कम बिना आवाज़ के, मतलब इसमें एक तरह से आवाज़ न के बराबर होती है, जिसको कि हम निग्लिजिबल आवाज़ वॉइस होती है, बहुत कम आवाज़ करती है। तो फ्रेंड, ये था हमारा कि DC compound motor क्या होती है, एंड उसके क्या क्या में एडवांटेज होते हैं, उसकी कंस्ट्रक्शन क्या होती है। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो जैसा भी लगा कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना एंड वीडियो को देखना फ्रेंड शेयर जरूर करना, क्योंकि शेयरिंग इज केयरिंग. तो फ्रेंड्स हमारे साथ जुड़े रहने के लिए, वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.